नमस्कार दोस्तों, welcome back to the channel the rail Yatri. आज के वीडियो में मैं आपको train number double two double eight six Tatanagar Mumbai Antyodaya express के बारे में जानकारी दूंगा। इस वीडियो में मैंने इस ट्रेन के रूट, ये ट्रेन कब चलती है, कौन-कौन से स्टेशनों पर रुकती है, इस ट्रेन में आपको कौन-कौन सी सुविधाएं मिल जाएंगी, इस प्रकार की सारी जानकारी मैंने इस वीडियो में दी हुई है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप मेरे YouTube channel the rail Yatri को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे नए और लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक आते रहें। इस वीडियो की रिक्वेस्ट की है हमारे सब्सक्राइबर जिनका प्रोफाइल नेम है टू डू मल्टीप्लेक्स। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ते हुए मैं आपको train number double two double eight six Tatanagar Mumbai Antyodaya express के बारे में जानकारी देता हूं। ये ट्रेन झारखंड के टाटानगर जंक्शन से महाराष्ट्र के लोकमान्य तिलक टर्मिनस मुंबई तक चलती है। ये ट्रेन हफ्ते में दो दिन हर रविवार और गुरुवार को टाटानगर जंक्शन से रात नौ बजकर पचपन मिनट पर चलती है। इस ट्रेन को टाटानगर जंक्शन से लोकमान्य तिलक टर्मिनस मुंबई तक के सोलह सौ सत्तानवे किलोमीटर के डिस्टेंस को पूरा करने में पच्चीस घंटे पचास मिनट का समय लगता है। इस पूरी जर्नी में ये ट्रेन बारह स्टेशनों या हॉल्टों पर रुकते हुए लोकमान्य तिलक टर्मिनस मुंबई पहुंचती है और इस ट्रेन की एवरेज स्पीड छाछठ किलोमीटर प्रति घंटे की होती है। अब मैं आपको इस ट्रेन की केटरिंग या फिर खान-पान से संबंधित जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में किसी भी प्रकार की कोई भी केटरिंग सुविधा उपलब्ध नहीं है। जैसा कि ये एक अनरिजर्व ट्रेन है, इसीलिए इस ट्रेन का टिकट आपको जनरल टिकट रिजर्वेशन काउंटर से लेना होगा। अब मैं आपको इस ट्रेन के लोकोमोटिव के बारे में जानकारी देता हूं। ये ट्रेन इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव से चलती है। टाटानगर जंक्शन से लोकमान्य तिलक टर्मिनस मुंबई तक इस ट्रेन का लोकोमोटिव कहीं पर भी चेंज नहीं किया जाता और इस ट्रेन का लोकोमोटिव हमेशा डब्ल्यू ए पी सेवन होता है। अब मैं आपको इस ट्रेन के रेक कॉम्पोजिशन या फिर कोच कॉम्पोजिशन के बारे में जानकारी देता हूं। इस ट्रेन में सोलह जनरल क्लास वाले कोच इस ट्रेन के रेक कॉम्पोजिशन में होते हैं और किसी भी दूसरी श्रेणी का कोई भी कोच इस ट्रेन के रेक कॉम्पोजिशन में नहीं होता। दोस्तों, मैंने इस ट्रेन के रेक कॉम्पोजिशन वाला पूरा लेआउट अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बनाया हुआ है, आप वहां से भी देख सकते हो कि इस ट्रेन के रेक कॉम्पोजिशन में कोचेस की पोजीशन क्या होती है। ये ट्रेन टाटानगर जंक्शन से छूटने के आधे घंटे पहले टाटानगर जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर दो पर आकर लग जाती है। अब मैं आपको इस ट्रेन के रूट के बारे में जानकारी देता हूं कि ये ट्रेन कौन से रूट से होकर लोकमान्य तिलक टर्मिनस मुंबई पहुंचती है और इस ट्रेन को कौन-कौन से स्टेशनों या हॉल्टों पर रुकना होता है इस ट्रेन की पूरी जर्नी में। जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में ही बता दिया था, ये अंत्योदय एक्सप्रेस टाटानगर जंक्शन से हर रविवार और गुरुवार को रात नौ बजकर पचपन मिनट पर चलती है। इस ट्रेन का पहला हॉल्ट चक्रधरपुर, यहाँ पर ट्रेन रात दस बजकर पचास मिनट पर पहुँचती है और दस बजकर बावन मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दूसरा हॉल्ट Rourkela जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन रात बारह बजकर पंद्रह मिनट पर पहुँचती है और बारह बजकर बीस मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तीसरा हॉल्ट झरसुगुड़ा जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन रात एक बजकर पचपन मिनट पर पहुँचती है और एक बजकर सत्तावन मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का चौथा हॉल्ट रायगढ़, यहाँ पर ट्रेन रात दो बजकर अड़तालीस मिनट पर पहुँचती है और दो बजकर पचास मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का पांचवा हॉल्ट बिलासपुर जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन रात चार बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुँचती है और पाँच बजे ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन पंद्रह मिनट रुकती है। इस ट्रेन का छठा हॉल्ट Raipur जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन सुबह छः बजकर तीस मिनट पर पहुँचती है और छः बजकर पैंतीस मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का सातवां हॉल्ट दुर्ग जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन सुबह सात बजकर बीस मिनट पर पहुँचती है और सात बजकर पच्चीस मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का आठवां हॉल्ट गोंडिया जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन सुबह नौ बजकर बारह मिनट पर पहुँचती है और नौ बजकर चौदह मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन दो मिनट रुकती है। इस ट्रेन का नौवां हॉल्ट नागपुर जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन दिन में ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर पहुँचती है और ग्यारह बजकर बीस मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का दसवां हॉल्ट भुसावल जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन दिन में चार बजकर पैंतीस मिनट पर पहुँचती है और चार बजकर चालीस मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का ग्यारहवां हॉल्ट चालीसगांव जंक्शन, यहाँ पर ट्रेन शाम छः बजकर ग्यारह मिनट पर पहुँचती है और छः बजकर बारह मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन एक मिनट रुकती है। इस ट्रेन का बारहवां हॉल्ट इगतपुरी, यहाँ पर ट्रेन रात आठ बजकर पचास मिनट पर पहुँचती है और आठ बजकर पचपन मिनट पर ट्रेन यहाँ से चलती है। यहाँ पर ट्रेन पाँच मिनट रुकती है। इस ट्रेन का तेरहवां और अंतिम हॉल्ट लोकमान्य तिलक टर्मिनस मुंबई, यहाँ पर ट्रेन रात ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर पहुँचती है। दोस्तों, मैंने इस ट्रेन के किराए और किराए से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी इस वीडियो में नहीं दी है, लेकिन अगर आपको किराए और किराए से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी प्राप्त करनी है तो आप इंडियन रेलवेज़ के जनरल टिकट रिजर्वेशन काउंटर से क्लियर कर सकते हो कि आपका किराया क्या होगा, जिस भी स्टेशन से आप इस ट्रेन में सफ़र करना चाहते हो। दोस्तों, अगर आपका इस वीडियो से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई भी प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं उसका जवाब दूंगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा कि वीडियो कैसा था। And friends, thanks for watching the Rail Yatri channel and keep supporting.